माशा आल्ला इंशा आल्ला चाहेंगे गड़ मॉर्निंग गाइज विल्कम तो दी नीव व्लॉग क्या बोलना चाहरी हो मस नाशता ही कर लो गाइज अब मेरी रोज नौ से दस कॉल हुआ करेंगे तो मैं पॉने नहो या साड़े आठ उट जाए करूंगी जैसे आज तो मेरी आग खुली गई थी आठ सवा बजे पर आठ सवा आठ बजे तो बस अभी तो कॉल होगी साड़े नौ तो खतब होगे वह पंदरह मिनट में दस मिनट में आदा घंटा में एक घंटा में एक गंटे से जादा में कुछ नहीं कह सकते तो बस अब मैं आयो और मुमी बुना रहे हैं गर्मा गर्म गर्म गोभी पराथा यह किसका है यह दिखादोगे गई यह दीपाराथा यह दो पाराथा यह दीखो पराथा विद नीझी इंसधी स्टिकार बें हम कह सकते आएए सब ब्सक्रागव कूदिख एड हड पापलो पराथा पराथा पराइस पेरे पीछे में मम्मी ने देखो लाल मिर्च का चार और हर्वी मिर्च का चार का डाल दिया है और यह मैंना हमेशा से लाल मिर्च का चार खाना चाती थी है अचार के साथ पराथा और दूसरा पराथा हो रहा है यहां चाय बन गई है और बस हचार यह बाभू बेचा हुए पनीड खाके पनीड खाया है अब क्या खाएगा हाई गाईज गाईज ऑफिस ऑफिस खत्मों के बहुत बुरी लग रहें क्योंकि सुपर से में ऑफिस में बैठी हुई हूँ और क्योंकि कल की मैं छुट्टी ले ली थी और वेड़नस्टे के बाद मैंने अब आज त्यूस्टे मतलब थर्सडे फ्राइडे साटरडे संड मंडे पांच दिन बाद ओफिस खोला है तो वहीं सब अपना देखरी थी काम कर रही थी अभी मुम्मी को सुबह यह था और मन्नू भी बोल रहा है कपड़े दो कपड़े दो कपड़े दो क्योंकि मैं शाय लास संडे में दोए थे और आज हो गया त्यूस्टे तो इसलिए मैंने मशीन लगा दिया और मम्मी गई है जहां पर कल शादी थी न उनका आज वो है उन्हेंने एक संगीत लेडी संगीत रखा है मुह दिखाई के लिए तो बस मम्मी वहां गई है और मैं मम्मी जिस टाइं तयार हो के उन्हें फोटोस वोटोस तो क्लिक करवाई थी बट म मैंने वीडियो नहीं बनायी व्लॉग नहीं बनाया तो मैं फोटोस आगे डाल दूंगी बाकी बास यह है कि पप्रे दूल रहे हैं इन दोनों को खाना देगा चिको कैंडी को काई जिए देखो यह अपना खाना लेके बैठी है और उसने खा लिया है कैंडी क्या हो रहा है हैं यह पता नहीं क्या क्या डूंती रहती है इसने खाना खाया और आज के लिए मिठो और मन्नु पतंग उडाते न तो यह वाला जो चर्क है नहीं इसको दे दिया तो इसको लेके गूंगती रहती है पता नहीं कितनी पतंगे उड़ा चुकी है यह बस इसने खाना खा लि यह कि नीचे अधर उतर नीचे कि उत्रो कि नहीं उतरना कि यह धीट है गाईज अब उत्रेगी अब भी ने उतर रही है मंमी आ गई है और मैं मैं ममी से चाय बन वाई है क्योंकि वम्मी लाई दिया समोसा जो मैंने आदा खा लिया और इसमें थे शक्करपार नहीं नमक पा रहे और यह कचोरी और लट्डू बाकी ममी गहरते हैं वहां पे और भी था कुछ लेकिन ममी पहले ही आगई क्योंकि मम्म जरब फ Boyd TW जह से ऊप अच्छे से तो वह परेज दिख भीर है तो अब उस चलते मम्मी अब यह सोचिए जितना मैं लोर करके और परेज यह को हुआ नमे जिम जारी हूं मुझे कम से कम 15 दिन हो गया है हम उद्ञे है मैं नहीं और आज में कपड़े दो रही हो तो वो भी आज भी मुश्किल लग रहा है लेकिन हम जाएंगे जल से जल जाएंगे माशा आला इंशाला जाएंगे इसको मैंने भी एक पनीर का पीस दिया था इसमें से निकालके तो इसको लग रहा है कि अभी और मिलेगा और हालत देखो का मेरी कॉल चल रही है और चक्कर क्या हुआ है कि लाइट ही नहीं आ रही सुबह से और मेरा लापटप बिल्कुल डिस्चार्ज है तो मैंने फोन से जॉइन कर लिया है और क्या कहते हैं अब ममी नाश्ता बना रही है नाश्ते में बाजरे और मूली मिला के ढोड़ा अचा चटनी और अचार के साथ तो अभी हम नाश्ता भी करेंगे काई यह देखो यह चटनी वह वह पापा नाश्ता कर रहे है और यह हमारी लड़की यह बैठी हुए है काई सुपर बारिश का महौल हो रहा है तो ममी कपड़े भैक रही है यह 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 शंदर बैठा हुए पुपलू गंदा बाबू तो थोड़ी दर तो रुख सकते हैं तो पलट दू सारे सूट यह तो यह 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 कई सम्बर बनाया था जिसमें सांबर मसाला नहीं तो और कड़ी पत्ता नहीं था बाकि सब था क्योंकि वो सांबर मसाला आया नहीं क्योंकि आज सारे कामों में लेट हो गया आज सुबह कपड़े सुखाने थे छट पे फिर बारिश का महौल हो गया बांध बूंदे आ रही है तो वह आई नहीं पाया तो हमने ऐसी चावल के साथ खा लिया बाकी यह मम्मी कल गई थी ना तो यह वाले मल्टी कलर वाले खा रही हूं तो खटा मेटा मजाएगा मुझे तो यह कॉंबिनेशन बहुत पसंद है आपको पसंद है क्या दाइसाथ सुबह से बारिश है मतलब दो पैर तीन बजे के बाद से दो बजे से बारिश हो रही है और अब ऐसा लग रहा है कि ठंड शायक कम होगी और अभी चल पूरी रोड्स गीली है और हलका हलका पता निया दूआ है या फॉग है आइड़ा हो चुका है गाईज यहां पे है बाइगन का भड़ता इस राइस दो पैर के दुस इस गटिया सा सामबर मेड़ बाए इस औरत हैलो और गईज बहार हो हुआ है बहुत तकड़ी बार्विश गैज चाए बना दिया मंवी ने और खानवाना हमने खाए लिया छब को चाह देती मैंने मंगी ने बूरी किचन पीस